जो कहता है लाव में खाना पचाने को तैयार हूँ और नहीं भूग का मतलब डालना मत मैं तैयार नहीं हूँ, मैं कहीं इंगेजड हूँ लेकिन हम लोग खाना कैसे खाते हैं? टाइमली, सेकलोजिकली हम लोग क्या कहते हैं? सुबह नौ बजगे या उफिस जाना इसलिए खालो दो बजगे इसलिए खालो अभी डॉक्टर सची ने छोड़ दिया इसलिए खालो शाम हो गए इसलिए खालो घर में आ गया इसलिए खालो आज मैंने खाया नहीं इसलिए खालो बेकार में जाएगा इसलिए खालो ज्यादा बन गया इसलिए खालो मुथ में मिल रहा इसलिए खालो तो आपका जो खाना है वो वास्तव में शारिरिक मांग से ना होकर psychological timely मांग से होता है शरीर कहता है भाई साब मैं आपकी मजबूरियों को नहीं जानता मैं मांगू और दोगे तो खाना पचा दूँगा और अगर मैंने नहीं मांगा और दे दिया तो सड़ा के छोड़ दूँगा क्यों? No hunger means, no juice secretions और अगर आपने डाल दिया नहीं नहीं सब लोग खारे में ही खाई लेता हूँ टाइम कैसे निकालूँ डाल दिया तो शरीर क्या करता हूँ आपने शरीर में बड़ी limited reserve wide energy है वो नीचे already digestion में लगी हुई है वो वहाँ से एमरजेंसी की तरह deal करता है जो खाना आ गया फालतु में और फिर वो वहाँ से वो energy विड्रा करके आधी इदर लगाता है तो आधी उदर ही आधी मिलती सर्फ उदर तो क्या होता है constipation create होती है भूग का असली कारण यह नहीं है कि तुम fiber नहीं खा रहे हो भूग का असली कारण है energy low है intestine में क्यों तुम सारे दिन उपर ही खीच के रखते हो बगर भूग की भी तो जिस दिन तुमने भूग से खाना सीख लिया खाना घटिया था खाना भारी था पच्चने की 100% guarantee और जिसका खाना पच गया उसको कभी constipation नहीं हो सकती क्यों आते तो design की गई उसी purpose के लिए भाई आते कहती है भाईया मुझे सिखाने की जोत नहीं कि कब करूँ न कब करूँ I know my job very well आप prepare मेरे रास्ते में बाधा मत पैदा करो प्रीज आप जानते हो पिशाब करने को पचास सांट सेकंड लगते हैं इस तूल पास करने को सिरफ दस सेकंड आप चाहो तो phone hold करके जाके आ सकते हो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने क्या कर दिया हम लोग सुबह घुमने निकलते हैं पती बतनी जब तक मेरी एक partner जूता निकाल के फीता बांता है ना तब तक दूसरा partner आ जाता बाहर पता है आपको इतना fast बता रहा हूँ और इसमें कोई आश्रे चकित बात होने की जबत भी नहीं है आपने कभी जानवर को देखा हाती घोडे कुते बिली रास्ते में चलते हैं चानक खड़े होते हैं टक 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 पास करते हैं निकल पड़ते हैं कितनी टाइम लगती है आप दी को पता नहीं क्या प्राबलम हो गई लैबरीर बनाके बैढ़ गें अंदर अरे भाई इतनी समस्या नहीं हैे मोशन में और कितना हंगामे करता है कितनी लड़ाई लड़ रहा है रात को दूद पी रहा है इसब गुल खा रहा है कयाँ चुन खारा है और सुबह उड़के बिडी फूक रहा है गरम पानी पीर आए कपाल भाती कर रहा है अच्छा हुआ भगवान ने किड्नी अंदर कर दी वह ना पता नहीं पिशाब कैसे करता लड़े जा रहा है शरीर से तो दोस्तों जीवन फाइट नहीं है फ्लो है फ्लो लड़ो मत जीवन से इसे कानून के साथ जुड़ो